Hello everyone, I am Meenakshi Sharma. Welcome back to our channel Hp Amit Education. Hp Amit Education जो कि आपको प्रोवाइड करवाता है डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम से related helpful and informative videos. आज हमारी हिंदी ग्रामर की सेकंड वीडियो रहेगी, जिसमें कि आज हम जो हैं डिस्कस करेंगे संज्ञा व भेद व संज्ञा का रूपांतरण। इन डिटेल जो है आज इस वीडियो में हम जो है सीखेंगे। तो सबसे पहले जो है संज्ञा क्या होती है, तो संज्ञा उस विकारी शब्द को कहते हैं जिससे किसी विशेष वस्तु, भाव और जीव के नाम का बोध हो, उसे ही हम क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। यानी दूसरे शब्दों में अगर हम कहें तो किसी प्राणी, वस्तु, स्थान, गुण या भाव के नाम को ही हम क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। यानी किसी भी प्राणी का अगर नाम है, वस्तु का नाम है, स्थान का नाम है, गुण भाव का नाम है, यानी नाम ही क्या है, संज्ञा होता है। तो अब देखिए प्राणियों के नाम, हमने बोला कि प्राणी का नाम, तो जैसे प्राणियों के नाम में आ गया आपका मोर, घोड़ा, अनिल, किरण, जवाहरलाल नेहरू आदि, ये क्या है आपके प्राणियों के नाम, तो ये क्या है हमारे संज्ञा है। वस्तुओं के नाम जैसे अनार, रेडियो, किताब, संदूक आदि। स्थानों के नाम कुतुब मीनार, नगर, भारत, मेरठ आदि, ये क्या है आपके स्थानों के नाम, ये भी क्या है आपके संज्ञा। फिर है भावों के नाम, जैसे वीरता हो गया, बुढ़ापा, मिठास आदि, ये क्या है आपके भावों के नाम हैं। तो यहाँ वस्तु शब्द का प्रयोग जो है आपका व्यापक अर्थ में हुआ है, तो जो केवल वाणी और पदार्थ का वाचक नहीं है, वरन अनेक उनके धर्मों का भी जो है ये सूचक है शब्द वस्तु। साधारण अर्थ में हम कहें तो वस्तु का प्रयोग जो है इस अर्थ में नहीं होता है, अतः वस्तु के अंतर्गत आपका प्राणी भी आता है, पदार्थ भी आता है और धर्म आते हैं। इन्हीं के आधार पर संज्ञा के भेद किए गए हैं। संज्ञा के भेद, तो संज्ञा के भेद की बात करें तो कुल आपके पांच भेद होते हैं संज्ञा के, जिसमें कि कौन कौन से होते हैं आपके व्यक्तिवाचक प्रॉपर नाउन, जातिवाचक संज्ञा कॉमन नाउन, भाववाचक संज्ञा यानी अब्स्ट्रैक्ट नाउन, और आपका जो है समूहवाचक संज्ञा कलेक्टिव नाउन एंड द्रव्यवाचक संज्ञा जो आपका मटेरियल नाउन जिसे आप कहते हैं। तो सबसे पहले जो है अब हम जो है डिस्कस कर लेते हैं आपका जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है। जिस शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम का बोध हो उसे हम क्या कहते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि व्यक्ति का नाम तो रवीना, सोनिया गांधी, श्याम, हरि, सुरेश, सचिन आदि, ये क्या हैं आपके व्यक्तियों के नाम हैं। तो ये क्या है आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा। फिर हमने कहा कि वस्तु का नाम जैसे कार हो गया, टाटा चाय, कुरान, गीता, रामायण, ये भी क्या हैं आपके, ये हैं आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा हैं। स्थान का नाम जैसे ताजमहल, कुतुब मीनार, जयपुर आदि, ये भी क्या आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा है।
दिशाओं के नाम उत्तर, पश्चिम, दक्षिण, पूर्व, ये भी क्या है आपके संज्ञा। और संज्ञा कौन से आपके? ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। फिर है देशों के नाम, जैसे Bharat, Japan, America, Pakistan, Burma आदि, ये क्या है आपके देशों के नाम, व्यक्तिवाचक संज्ञा। राष्ट्रीय जातियों के नाम से भारतीय, रूसी, अमेरिकी, ये क्या है आपके? ये भी व्यक्तिवाचक संज्ञा है। समुद्रों के नाम काला सागर, भूमध्य सागर, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, ये भी आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा है। नदियों के नाम गंगा, ब्रह्मपुत्र, वोल्गा, कृष्णा, कावेरी, सिंधु, ये हैं आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा में आएंगे। फिर आपके आते हैं इसमें पर्वतों के नाम भी, हिमालय, विंध्याचल, अलकनंदा, काराकोरम, ये भी आपके किसमें जाएंगे? व्यक्तिवाचक संज्ञा में ही जाएंगे। फिर है आपका नगरों, चौकों और आपके सड़कों के नाम, जैसे वाराणसी, गया, चांदनी चौक, हरिसन रोड, अशोक मार्ग, ये सभी आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा में आएंगे। पुस्तकों तथा समाचार पत्रों के नाम भी, जैसे रामचरितमानस हो गया, ऋग्वेद, धर्मयुग, इंडियन नेशनल आर्यव्रत, ये भी आपके हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा है। ऐतिहासिक युद्धों और घटनाओं के नाम भी व्यक्तिवाचक संज्ञा होंगे। पानीपत की पहली लड़ाई, सिपाही विद्रोह, अक्टूबर क्रांति, ये भी आपके व्यक्तिवाचक हैं। फिर है दिनों महीनों के नाम, मई, अक्टूबर, जुलाई, सोमवार, मंगलवार, ये आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा हैं। त्योहारों और उत्सवों के नाम जैसे होली, दिवाली, रक्षाबंधन, आपका विजयदशमी, ये भी इसमें ही आएंगे आपके। फिर है इसका आपका दूसरा भेद, जातिवाचक संज्ञा के बाद संज्ञा का दूसरा भेद जातिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक बाद आपका सेकंड आता है जातिवाचक। तो जिस शब्द से एक जाति के सभी प्राणियों अथवा वस्तुओं का बोध हो उसे हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। यानी जिस शब्द से एक जाति के, एक जाति के जो है सभी प्राणियों का, यानी एक ही जो है प्राणी, एक ही वस्तु जो है पूरी जाति का हमें बोध करवा देता है, उसे हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे बच्चा, जानवर, नदी, अध्यापक, बाजार, गली, पहाड़, खिड़की, स्कूटर आदि शब्द एक ही प्रकार के प्राणी, वस्तु और स्थान का बोध करा रहे हैं, तो इसलिए ये क्या है आपके जातिवाचक संज्ञा हैं। जैसे लड़का हो गया, पशु पक्षियों, वस्तुओं, नदी, मनुष्य, पहाड़ आदि, ये क्या है आपके जातिवाचक संज्ञा में आएंगे। जैसे लड़का है, लड़का से जैसे राजेश हो गया, सतीश हो गया, दिनेश आदि सभी लड़कों का बोध करवा रहे हैं। यानी राजेश नाम है किसी का, यदि सतीश है, दिनेश, तो सभी क्या है लड़का है, तो ये आपको क्या है लड़कों का बोध करवा रहे हैं। तो ये जातिवाचक संज्ञा पशु पक्षियों से भी जैसे गाय हो गया, घोड़ा, कुत्ता आदि सभी जाति का बोध करवा रहे हैं, किसी पशु जाति का बोध करवा रहे हैं। फिर वस्तु से जैसे मकान, कुर्सी, पुस्तक, कलम आदि, ये भी क्या है बोध करवा रहे हैं वस्तु का। नदी से जैसे नदी से कोई भी नदी हो सकती है, जैसे गंगा, यमुना, कावेरी आदि सभी नदियाँ, तो इनको भी एक ही नाम ले लेते हैं नदी, ठीक है। तो वो किस में आएगा आपका जातिवाचक संज्ञा में।
फिर इसके बाद आपका मनुष्य। मनुष्य कहने से संसार की मनुष्य जाति का जो है बोध होता है। फिर पहाड़ कहने से जो है संसार के सभी पहाड़ों का बोध होता है, तो ये किसमें जाएंगे? आपके जातिवाचक संज्ञा में जाएंगे। फिर है आपका तीसरा भेद भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा क्या होती है? थकान, मिठास, बुढ़ापा, गरीबी, आज़ादी, हंसी, चढ़ाई, साहस, वीरता आदि शब्द भाव, गुण, अवस्था या क्रिया के व्यापार का बोध करवा रहे हैं, इसीलिए ये क्या है आपकी भाववाचक संज्ञा है, जिनसे जो है किसी के भाव, गुण, अवस्था आदि का जो है बोध होता है, उन्हें हम क्या कहते हैं? भाववाचक संज्ञा कहते हैं। तो इस प्रकार से जो है जिन शब्दों से किसी प्राणी या पदार्थ के गुण, भाव, स्वभाव या अवस्था का बोध होता है उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे हम कहें उत्साह, ईमानदारी, बचपन आदि, तो इन उदाहरणों में उत्साह से मन का भाव कि हमारे मन में कैसा है, उत्साह का भाव है। ईमानदारी से हमें गुण का पता चला कि किसी किसी व्यक्ति में क्या गुण है, ईमानदार है वो। बचपन, तो बचपन से जो है जीवन की एक अवस्था का, एक दशा का बोध होता है, ठीक है। तो उत्साह, ईमानदारी, बचपन आदि सभी क्या है, ये हैं आपकी भाववाचक संज्ञा, जिससे भाव प्रकट हो रहा है, ठीक है, उसे हम भाववाचक संज्ञा कहते हैं। हर पदार्थ का धर्म होता है, ठीक है। पानी में क्या है, शीतलता है, आग में गर्मी, मनुष्य में क्या देवत्व है, पशुत्व है इत्यादि का होना आवश्यक है। तो पदार्थ का गुण या धर्म पदार्थ से अलग नहीं रह सकता है। से घोड़ा है तो उसमें क्या है, बल है, वेग है, आकार भी है। व्यक्तिवाचक संज्ञा की तरह भाववाचक संज्ञा से जो है किस भी जो है किसी एक ही भाव का बोध होता है। धर्म, गुण, अर्थ और भाव प्रायः क्या हैं आपके पर्यायवाची शब्द हैं ये आपके। तो इस संज्ञा का अनुभव हमारी इंद्रियों को होता है और प्रायः इसका बहुवचन नहीं होता है। अब है आपका ये भाववाचक संज्ञा आया, तो भाववाचक संज्ञा बनाना, ठीक है, कैसे बनाते हैं? तो भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण जातिवाचक संज्ञा, विशेषण, क्रिया, सर्वनाम और अव्यय शब्दों से बनती हैं। भाववाचक संज्ञा बनाते समय जो है शब्दों के अंत में प्रायः पन, त्वा, ता आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तो आइए अब हम जो है इनके बारे में जानते हैं कि जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाना जो है कैसे होता है। तो देखिए जैसे स्त्री है आपकी जातिवाचक संज्ञा, स्त्री जाति का बोध हो रहा है। भाववाचक में क्या आएगा आपका त्व, हमने जैसे बोला ना त्व ता जो है इसमें आते हैं त्व, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे स्त्री है तो इसका भाव क्या हुआ, स्त्रीत्व का भाव हुआ। भाई से भाईचारे का भाव हुआ, भाईचारा। मनुष्य से मनुष्यता। शास्त्र है तो शास्त्र से क्या आएगा आपका शास्त्रीयता। पशु से पशुता, पात्र से पात्रता, लड़का से लड़कपन।
तो अब इसके बाद है सेकंड, विशेषण से भाववाचक संज्ञा बनाना। विशेषण से जो है हम भाववाचक संज्ञा कैसे बना सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए यह आपका विशेषण लघु, लघु से क्या भाव आपका उत्पन्न होता है, भाववाचक संज्ञा क्या बनेगी आपकी? लघुता, लघुत्व, लाघव, वीर, वीर से वीरता, वीरत्व, चालाक से चालाकी, खट्टा से खट्टाई। फिर जैसे गरीब है तो गरीब से गरीबी। तो इस तरह से विशेषण से आपकी भाववाचक संज्ञाएं बनती हैं। फिर है इसके बाद आपका क्रिया से भाववाचक संज्ञा बनाना। तो क्रिया से भाववाचक संज्ञा जो है कैसे बनती हैं, देखिए कुछ इनके एग्जाम्पल्स। जैसे खोजना, खोजना से खोज, जीतना से जीत का भाव होता है, लड़ना है तो लड़ाई होगी, चलना से चाल होगा, चलन होगा, ठीक है। देखना तो देखना से क्या होगा आपका, देखना से होगा आपका दिखावा या दिखावट का भाव उत्पन्न हो रहा है। फिर इसके बाद आपका संज्ञा से विशेषण बनाना। तो अंत से क्या बनता है आपका विशेषण, अंतिम या अंत्य विशेषण। अवश्य है, अवश्य से आवश्यक, अभिमान से अभिमानी, इच्छा से ऐच्छिक। फिर क्रिया से विशेषण कैसे बनता है, तो क्रिया से विशेषण कैसे बनेगा, लड़ना से लड़ाकू विशेषण, भागना से भगोड़ा, अड़ना से अड़ियल, देखना से दिखाऊ, लूटना से लुटेरा। फिर है इसके बाद आपका संज्ञा से विशेषण बनाना। संज्ञा से कैसे विशेषण बनता है आपका, अंत से क्या बनता है, इसे अंतिम, अंत्य, अवश्य से आवश्यक। फिर आपका अभिमान से अभिमान, ठीक है, इच्छा से ऐच्छिक। फिर है आपका सिक्स्थ टाइप क्रिया से विशेषण बनाना। तो क्रिया जैसे आपकी क्रिया क्या है आपका, देखिए लड़ना क्रिया है तो इससे क्या बनेगा, लड़ाकू विशेषण, अड़ना से अड़ियल, लूटना से लुटेरा, पीना से पियक्कड़, जड़ना से जड़ाऊ, पालना से पालतू, टिकना से टिकाऊ आपका बनेगा, बिकना से बिकाऊ बनेगा। फिर देखिए इसके बाद जो है आपका सर्वनाम से भाववाचक संज्ञा बनाना। तो सर्वनाम से भाववाचक संज्ञा जैसे आपका अपना से अपनत्व, अपनापन, मम से ममता, ममत्व, निज, निज से निजता या निजत्व, सर्व से सर्वस्व, अहम से अहंकार भाव बनेगा आपका भाववाचक संज्ञा। फिर है आपका क्रिया विशेषण से भाववाचक। क्रिया विशेषण से कैसे बनेगा, तो मंद से मंदी, दूर से दूरी, तीव्र से तीव्रता, शीघ्र से शीघ्रता इत्यादि जो है आपके क्रिया विशेषण से भाववाचक संज्ञा बनेगी। फिर है आपका अव्यय से, अव्यय से भाववाचक संज्ञा कैसे बनेगी, जैसे परस्पर से क्या बनेगा, परस्पर का भाव, समीप से सामीप्य का भाव होगा, या अव्यय शब्द से बनेगा। निकट से नैकट्य, शाबाश से शाबाशी, वाह वाह से वाहवाही, धिक से धिक्कार होगा आपका, शीघ्र से शीघ्रता। फिर है इसके बाद आपका फोर्थ समूहवाचक संज्ञा, संज्ञा का भेद। समूहवाचक संज्ञा क्या होती है आपकी, तो जिस शब्द से, संज्ञा शब्द से वस्तुओं के समूह या समुदाय का बोध हो उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। यानी ऐसे संज्ञा शब्द जिनसे जो है किसी वस्तुओं के समूह का, समुदाय का बोध होता है, उन्हें ही हम समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे व्यक्तियों का समूह हो गया तो जैसे भीड़ हो गया, जनता हो गया, सभा हो गया, कक्षा हो गया। वस्तुओं का समूह जैसे गुच्छा, कुंज, मंडल, ये आपके वस्तुओं के समूह, तो इसे क्या कहेंगे आप? समूहवाचक संज्ञा कहेंगे। फिर है द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा क्या होती है? तो जिस संज्ञा से नाप तोल वाली वस्तु का बोध होता है उसे हम द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। यानी जिस भी संज्ञा शब्द से आपको ये पता चलेगा कि किसी वस्तु का नाप तोल हो रहा है, उसे हम क्या कहेंगे? द्रव्यवाचक संज्ञा कहेंगे। दूसरे शब्दों में अगर हम कहें तो क्या होता है कि जिन संज्ञा शब्दों से किसी धातु, किसी द्रव्य या किसी पदार्थ का बोध हो उन्हें हम द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे हम कहें तांबा, पीतल, चावल, घी, तेल, सोना, लोहा, तो ये क्या है आपके द्रव्यवाचक संज्ञा है। अब है इसके बाद कि संज्ञा के रूपांतर कैसे होता है, लिंग, वचन और कारक में संबंध, ये हम जो है अब आगे यहाँ पर जानेंगे। तो संज्ञा जो है हमने जाना कि विकारी शब्द होता है, तो विकार शब्द रूपों को परिवर्तित या रूपांतरित करता है। तो संज्ञा के रूप लिंग, वचन और कारक चिन्हों के कारण जो है बदलते हैं। तो संज्ञा जो का रूप जो किस तरह से बदलता है आपका लिंग, वचन और कारक चिन्हों के अनुसार बदलता है। तो सबसे पहले लिंग के अनुसार जान लेते हैं। जैसे नर खाता है तो नर खाता में जो है आपका नर क्या है, पुल्लिंग शब्द है, तो ये आपका किस तरह से चेंज हो जाएगा, नर से बनेगा आपका नारी, नारी खाती है। फिर लड़का, लड़का भी आपका क्या है, पुल्लिंग है, तो इसका चेंज हो जाएगा आपका, बदलेगा स्त्रीलिंग, लड़की खाती है। तो इन वाक्य में नर पुल्लिंग और नारी स्त्रीलिंग है, तो लड़का पुल्लिंग है और लड़की आपकी स्त्रीलिंग है। तो इस प्रकार लिंग के आधार पर संज्ञाओं का रूपांतरित होता है। फिर है हमने बोला कि वचन के अनुसार, तो वचन के अनुसार कैसे होता है, लड़का खाता है तो लड़का यह का है आपका एक वचन है, ठीक है, ये क्या है आपका एक वचन, और लड़के बनाएंगे तो क्या बन जाएगा बहुवचन। तो एक वचन के अनुसार क्या करेंगे, एक वचन को बहुवचन में बदलेंगे। तो लड़का खाता है से क्या बनेगा, लड़के खाते हैं। लड़की खाती है तो लड़की से आपका चेंज होगा लड़कियां, लड़कियां खाती हैं। एक लड़का जा रहा है, तीन लड़के जा रहे हैं, तो एक से हमने क्या बना दिया, तीन, बहुवचन में चेंज कर दिया। ये इस तरह से आपका संज्ञा का रूपांतरण होता है। तो इन वाक्य में लड़का शब्द एक के लिए आया और लड़के जो है एक से अधिक के लिए आया, तो लड़की एक के लिए, लड़कियां एक से अधिक के लिए यूज किया गया, ठीक है, व्यवहृत किया गया यानी। तो यहाँ संज्ञा के रूपांतर का आधार जो है बच, वचन है, लड़का एक वचन है और लड़के बहुवचन में प्रयुक्त हुआ है। फिर इसके बाद है कि कारक चिन्हों के अनुसार जो है संज्ञा का रूपांतरण। तो यहाँ देखिए कारक चिन्हों के अनुसार लड़का खाना खाता है, लड़के ने खाना खाया, अब यहाँ पर क्या है, लड़का खाना खाता है, लड़के ने, ने क्या है आपका परसर्ग, कारक चिन्ह है, ठीक है, कर्ता ने, यहाँ पे कर्ता कारक हमने यहाँ पर प्रयोग। फिर है इसके बाद आपका लड़की खाना खाती है, लड़कियों ने खाना खाया, ठीक है, तो यहाँ पर क्या लड़की से बनाया हमने लड़कियों, लड़कियों ने खाना खाया, यहाँ पे कौन सा परसर्ग यूज हुआ आपका, कारक चिन्ह हुआ ने। इन वाक्यों में जो लड़का खाता है, मैं लड़का पुल्लिंग एक वचन है, तो लड़के ने खाना खाया भी लड़के जो क्या आपका पुल्लिंग एक वचन है, पर दोनों के जो है क्या हुआ, रूप में भेद हुआ। इस रूपांतर का कारण जो है कर्ता कारक का चिन्ह जो है आपका ने है, जिससे एक वचन होते हुए भी लड़के रूप हो गया। इसी तरह लड़के को बुलाओ, लड़के से पूछो, लड़के का कमरा, लड़के के लिए चाय लाओ इत्यादि वाक्यों वाक्यों में जो है संज्ञा लड़का से लड़के हमने एक वचन में आई है, ठीक है। तो इस प्रकार संज्ञा बिना कारक चिन्ह के भी होती है और कारक चिन्हों के साथ भी होती है। तो दोनों स्थितियों में संज्ञाएं एक वचन में अथवा बहुवचन में प्रयुक्त होती हैं। उदाहरणार्थ आप देखेंगे बिना कारक चिन्ह के लड़के खाना खाते हैं, तो ये क्या है आपका बहुवचन में। लड़कियां खाना खाती हैं, ये भी क्या है आपका बहुवचन में है। अब देखिए कारक चिन्हों के साथ कैसे आएगा, तो लड़कों ने खाना खाया, लड़कियों ने खाना खाया, लड़कों से पूछो, लड़कियों से पूछो। रूपांतरण तो बहुवचन में भी हुआ, साथ ही साथ क्या हुआ, कारक चिन्हों का प्रयोग भी हुआ। तो इस प्रकार संज्ञा का रूपांतर लिंग, वचन और कारक के अनुसार होता है। तो ये था हमारा संज्ञा, संज्ञा के भेद और संज्ञा का जो है रूपांतरण कैसे होता है उसके ऊपर ये हमारा आज का वीडियो था। आई होप आपको हमारा ये वीडियो जो है पसंद आया होगा और हेल्पफुल रहा होगा। और जो भी इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, hit the like button and press the bell icon for latest videos notification. और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक भी जरूर करना और शेयर भी करना और अपनी वैल्यूएबल फीडबैक जो है कमेंट सेक्शन में देना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में हिंदी ग्रामर के नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, thanks for watching.